साथियों, CRICKET विद देवलोक में एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आईसीसी CRICKET WORLD CUP 2023 का SCHEDULE आज आ गया है, जिसकी मेजबानी भारत कर रहा है। अक्टूबर के खूबसूरत मौसम में इस CRICKET WORLD CUP में बहुत मजा आने वाला है। दोस्तों, मजा और भी बढ़ जाए अगर भारत इस World Cup में अच्छा प्रदर्शन करे। साथियों, अगर आप चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल CRICKET विद देवलोक को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें ताकि CRICKET की हर इंपॉर्टेंट अपडेट तो आपको मिले ही, साथ ही CRICKET से रिलेटेड और भी जानकारियां आपको मिलती रहे। तो साथियों, इस World Cup में कुल 48 मुकाबले खेले जाएंगे। साथियों, 5 अक्टूबर को World Cup का पहला मैच मौजूदा वर्ल्ड चैंपियन England और रनर अप न्यूजीलैंड के बीच Ahmedabad में खेला जाएगा। नाटकीय अंदाज और कई विरोधाभासों से भरे 2019 CRICKET WORLD CUP के फाइनल मैच की हार का बदला न्यूजीलैंड जरूर लेना चाहेगा। हालांकि England इस बार भी बहुत मजबूत लग रहा है। आइए हम एक नजर डालते हैं भारत के मैचों पर। तो भारत का पहला मैच ही जबरदस्त होने वाला है साथियों, जो कि 8 अक्टूबर को Australia के खिलाफ चेन्नई में होने वाला है। दोनों ही टीम्स जीत के साथ World Cup की शुरुआत करना चाहेंगी। भारत अपना दूसरा मैच 11 अक्टूबर को अफगानिस्तान के खिलाफ दिल्ली में खेलने उतरेगा। अपेक्षाकृत कमजोर प्रतिद्वंदी अफगानिस्तान के खिलाफ भारत कोई कोर कसर नहीं छोड़ेगा, लेकिन भारत को सावधान रहना होगा क्योंकि उलटफेर की संभावना से इनकार नहीं किया जा सकता। लेकिन साथियों, भारत का तीसरा मुकाबला इस World Cup का सबसे हाई वोल्टेज मैच होने वाला है, जो भारत अपने आर्क राइवल Pakistan के खिलाफ Ahmedabad में खेलेगा। छोटा मैदान होगा, चौकों और छक्कों की बरसात के साथ एक high-scoring मैच देखने को मिल सकता है साथियों। और हम ये भी चाहेंगे कि पिछले World Cup के इतिहास को दोहराते हुए भारत इस बार भी Pakistan को रौंद कर रख दे। इसके बाद साथियों, 19 अक्टूबर को भारत बांग्लादेश से पुणे में भिड़ेगा और बांग्लादेश को कमजोर आंकने की गलती भारत बिल्कुल नहीं करेगा। इसके बाद 22 अक्टूबर को भारत का मुकाबला न्यूजीलैंड से Dharamsala में होगा और न्यूजीलैंड को स्पिन के जाल में भारत फंसाना भी चाहेगा। लेकिन साथियों, सबसे इंपॉर्टेंट देखने वाली बात यह होगी कि केन विलियमसन की वापसी होगी या नहीं, जो अभी भी चोट के चलते टीम से बाहर है। साथियों, मैं तो उम्मीद करूंगा और मैं ये चाहूंगा भी कि केन विलियमसन इस विश्व कप में जरूर खेलें और अच्छा प्रदर्शन भी करें, अच्छे रन भी बनाएं। इसके बाद लगभग एक हफ्ते के आराम के बाद भारत मौजूदा वर्ल्ड चैंपियन England से 29 अक्टूबर को Lucknow में जोर आजमाइश करेगा। लेकिन एक बात तय है कि ये मैच भी बहुत तगड़ा होगा। इसके बाद भारत कौन सी टीम के साथ मैच खेलेगा अभी ये क्लियर नहीं है, क्योंकि World Cup Qualifier टूर्नामेंट अभी चल रहा है। तो 2 नवंबर को भारत अपना मैच Qualifier 2 से खेलेगा, जो मेरे हिसाब से Zimbabwe होना चाहिए और ये मैच पुणे में खेला जाएगा। इसके बाद 5 नवंबर को South Africa से कोलकाता में भारत खेलेगा। ये मैच मेरे हिसाब से भारत के लिए आसान रहेगा और South Africa स्पिन के जाल में फंस भी जाएगा। इसके बाद भारत अपना अंतिम लीग मैच 11 नवंबर को Bengaluru में Qualifier वन के साथ खेलेगा। मुझे लगता है कि Qualifier वन शायद श्रीलंका होगा। अगर कुछ उलटफेर हुआ और श्रीलंका World Cup Qualifier का फाइनल हारा तो वो बनेगा Qualifier टू और भारत से 2 नवंबर को भिड़ चुका होगा। और फिर 11 नवंबर का मुकाबला भारत और Zimbabwe के बीच होने की उम्मीद है। हालांकि हम अभी वेस्टइंडीज को दरकिनार नहीं कर सकते हैं। इस प्रकार कुल 11 लीग मैच भारत 2023 के विश्व कप में खेलेगा और यदि भारत जीतता है तो इसके बाद उसे दो मैच सेमीफाइनल और फाइनल खेलने को भी मिलेंगे। साथियों, तो आशा करता हूं कि ये अपडेट आप याद रखेंगे और बेसब्री से इंतजार करेंगे आने वाले विश्व कप का और भारत की जीत का। तो मैं आपसे मिलता हूं अपने ऐसे ही अगले इंफॉर्मेटिव वीडियो में।